आज मेरे आपके लेकर आगया हूँ फिर से एक बहतरीन वीडियो किस बारे में gaming laptops के बारे में under Rs.60,000 तो इस वीडियो हम डिसकस करेंगे इनी laptops के बारे में क्या-क्या इन में specification है, क्या-क्या इन में issues है, इस price range में कौन से laptop आपको gaming के लिए consider बिल्कुल भी नहीं करने है आज सबसे जरुवी चीज, सबसे अच्छा gaming laptop कौन सा है, तो जल्दी से शुरू करते हैं, मगर उससे पहले, हाई गाइस, मैं होरी शबूर, आप देख रहे हैं, मेरा चैनल 421 Gadgets, यहाँ पर हम बात करते हैं, laptop, mobile, camera, और उसे जुदी सभी एक से शीरीज के बारे में, तो जल्दी से शुरू करने से पहले, सबसे पहली चीज और important चीज की इस price range में कैसी-कैसी configuration मिलती है, तो शुरू करते हैं, प्रोसेसर से, गाइस, अंडर रूपी 60,000 में, हम बिल्कुल भी i5 10th generation recommend नहीं करते हैं, और i3 तो भूली जाओ, तो यहाँ पर हम recommend करेंगे, i5 11th generation और Ryzen 5 3rd generation और 4 generation, उसके साथ साथ, दूसरा point, RAM, RAM में guys सीधा साथ सीन है, 8GB की RAM minimum है, जितनी जादा हो उतनी अच्छी है, तीसरा point, graphic card, 3GB का graphic card भी चलेगा, अगर 1050 मिल रहे, वरना preferably हम करते हैं, 1650 यह फिर 1650 Ti, और सबसे ज़रूरी चीज, no to HDD, and हो सके तो 1TB HDD plus 256GB SSD, हम exclusively SSD प्रिफर नहीं करते हैं, क्योंकि हमें game भी store करनी होती हैं, game में जादा storage चाहिए होती है, तो इसे लिए हम एक hybrid combination प्रिफर करेंगे, इस price range में, बकि और वी बहुत सही चीज़े हैं, जिसे heating कितनी अच्छी है, laptop पे display कितना अच्छा है, कितने hertz का laptop है, तो इस अभी चीज़ों consider करके, मैं आपके सामने, अब जो laptop बताने वाला हूँ, उसमें हमारा सबसे प्रहा laptop है, HP Pavilion का gaming series का, इस price range पे भिखने वाला, one of the best laptop, तो चंदी से बढ़ते हैं, इसके specs की तरफ, तो guys ये आता है, Ryzen 5 के 3rd generation के साथ, 3550H, 2.1 GHz की base speed मिलेगी and 3.7 की turbo boost, अगर RAM की बात की जाए, तो इसमें आपको 8 GB की DDR4 RAM मिलेगी, चुकि expandable अपटू 16 GB तक and 1 TB की HDD मिलेगी, point number one, 1 TB की HDD, मैंने आपको वीडियो के शुरू महीं बताया है, कि हम exclusively HDD नहीं लेंगे, either it will be HDD plus SSD or exclusively SSD, ठीक है, तो इस laptop में सबसे पहला issue and सबसे बड़ा issue है HDD, तो point number one, either आप इस laptop में अगर SSD दलवाने वाले हो, तो आप इस laptop को low, और अगर नहीं दलवाने वाले हो, तो इस laptop को बिलकुल भी ना लें, ठीक है, और अब आप पूछोगे कि एक SSD कितने की आएगी, guys SSD का rate vary करता है, time to time, almost 3000 से 4000 आपको पढ़ जाएगी, तो यहाँ पर आपको खुद देखना है, तो जो लोग SSD लवाने वाले हैं, उन लोग के लिए आगे detail में और इस laptop में जाऊँगा, बरना, HDD का हमाई लिस्ट में मिलने वाला यह एक लौता laptop है, बाकी आगे सारे laptop में SSD मिलेगा, बट उसी सबसे price भी उनके थोड़े से ज़ाद है, तो यहाँ पर आपको अपनी call लेनी है, और साथ में इसमें आपको मिलेगी 15 इंच की full HD display, which is awesome, साथ में NVIDIA का Geforce GTX 1650 का graphic card, जो की 4GB की RAM के साथ आता है, HP का True Vision का HD camera मिल रहा है, Windows 10 Home है, पोर्ट में वही सभी सारे पोर्ट, Type C का पोर्ट, Type A का पोर्ट, Type A 2.0 का पोर्ट, HDMI port, RG45, जो की Ethernet के लिए होता है, headphone jack and price है, इसका 52,990, अब बात की जाए, इसके issues की तो guys, almost इसमें as such कोई बहुत बड़ा major issue नहीं है, other than इसमें SSD नहीं आती है, बाकि performance wise यह वैसी performance डिलिवर करता है, जैसे इस processor को करनी चाहिए, फिर इस spec वाले laptop को करनी चाहिए, तो जैसे की मैं आपको शुरू में बताया, अगर आप SSD डलवाने वाले हो, तो आप इसको consider कर सकते हो, वरना इस laptop को हम completely ignore कर सकते हैं, तो बढ़ते है हमारे अगले laptop की तरफ, जो की है Asus का Aspire 7, तो यहाँ पर आपको मिल रहा है, Ryzen 5 का processor 3500H, जो की आता है again, 2.1 GHz की base speed के साथ, up to 3. 3.7 turbo boost, 8 GB की DDR4 RAM है, इसमें HDD ना देके सीधा उने 512 GB की SSD दी है, 512 GB की SSD is worth it, ऐसो को issue नहीं है, हम बेलकुल accept करते हैं, ऐसे storage को, 15 इंच का full HD display है, backlit है जो की, एन ग्राफिक काड की बात की जाए, तो again, 4 ग्राफिक काड है, बट 1650 Ti है, जो HP मिल रहा था, वो 1650 था, जो इस 1650 Ti आपका 1650 से थोड़ा सा जाधा fast होता है, बट on paper ही fast है, आप real life में difference देख के बतानी पाऊगे की हाँ, 4-5 frames का difference हैगा, उसे जाधा difference नहीं आएगा, उसके साथ साथ आपको Windows 10 Home मिलेगी, USB Type-C मिलेगा, USB Type 2.0 मिलेगा, HDMI port है, 2 USB 3.2 के jack है, Wi-Fi 6 का support है, and again, price है इसका 52,990, same as HP Pavilion Gaming, तो guys, अगर आपका budget 52,000 तक का है, तो guys, इससे अच्छा laptop तो आपको बिलकुल भी नहीं मिल सकता, लेकिन अगर आप उन लोगों में से हो, जिनका budget थोड़ा और बढ़ सकता है, तो अगला laptop आपके लिए हो सकता है, तो बढ़ते हैं हमारे अगले laptop की तरफ, जो की ह HP 250 G7, तो guys, यह आता है आपका Intel के i5 10 Gen के साथ, issue number 1, Intel i5 10 Gen, मैंने आपको पहले भी बताया है, मैं i5 10 Gen बिलकुल भी recommend नहीं करता हूं, तो इस laptop कम consider नहीं करेंगे, बट इसको डालने का एक reason है, मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस price range में कैसे कैसे laptop market में आ रहे हैं, तो point number 2 पे चलते हैं, इसमें आपको 8GB की DDR4 RAM मिलेगी, 1TB की HDD मिलेगी, तो इसमें आपको HDD भी मिल रही है, guys, मैंने आपको अभी भी बताया था कि हम HDD बिलकुल भी recommend नहीं करते हैं, तो इस laptop को तो अब हम बिलकुल भी नहीं ले सकते हैं, अब grade भी क्यों करेंगे, और price है इसक आपको उस वीडियो का लिंक उपर आई बटम जोगा, आप उसको जाके चेक करें, बट अगर आपको gaming में चाहिए, तो ये laptop क्या, मतब किसी भी तरीके से laptop को हम नहीं लेंगे, तो बटते हैं हमारे अगले laptop की तरफ, जो की है Mi Notebook 14 Horizon Edition, तो आप बोलोगे, कि ये तो productivity के और जाहतर उसको productivity का हम करें, कोडिंग हो गई, या फिर editing हो गई, and stuff, तो उसके लिए laptop है, बट अगर आप उन लोगों में से हो, जो किवल game खेलना है, जिसका main focus है, and productivity second focus है, तो उसके लिए laptop बिलकुल भी नहीं है, ये laptop उन ही लोगों के लिए, जिनका main focus productivity है, and second focus games है, यान कि आप हफते में एक दिन game खेलने वाले हो, तो आप इसको ले सकते हो, तो बढ़ते हैं हमारे specs की तरफ, तो इसमें आपको मिल जाएगा, Intel का i7 का 10th generation का processor, 1.8 GHz की base speed, and turbo boost up to 4.9 GHz, 8 GB की DDR4 RAM है, उसमें आपको 2666 MHz की RAM मिलेगी, storage में आपको 512 GB की NVMe SSD मिल रही है, 14 inch का full HD display है, that is awesome, NVIDIA का MX350 का 2 GB का graphic card है, and ये जो MX series होती है न, ये जातर battery कम खाने वाली series होती है, तो इसी वज़े से इन laptops की battery backup भी अच्छा होता है, साथ में आपको metal body मिलेगी, ये तो सभी को पता है, laptop का weight है 1.35 kg, which is awesome, battle life 10 घंटे का बोल रहा है, मुझे doubt है, 6-7 घंटे आप expect करो, उससे जादा अच्छा battery backup इसका नहीं आना चाहिए, बाकी वही आपको speakers मिलेंगे, ports मिलेंगे, 3.1, 2.0, type cjmi out, 3.5 mm का jack है, windows 10 home है, and पता नहीं क्यों Microsoft Office 365 का एक महिनी का trial दिया है, उसको लिखा भी है website पर लागे कि ये trial है, तो इसके issue पर चलते है, issue number 1, guys इसमें जो camera है, वो आपका laptop के अंदर नहीं आता, आपको एक external camera मिलेगा, तो एक burden रहेगा आपके पास हमेशा carry करते time की, हाई external camera लेके चलना है, point number 2, RAM, RAM is not expandable, 8GB की RAM के साथ आपको lifelong रहना पड़ेगा, अगर आप future में कभी RAM बढ़वाने का सोचोगे, तो आपको नए laptop की लेना पड़ेगा, इसमें RAM आप upgrade नहीं करवा सकते हो, तो इसमें आपको मिलेगा, Ryzen 7 3rd generation, 3750H processor, जिसमें आपको 2.3 GHz की base speed मिलेगी, up to 4 GHz, 8GB की DDR4 RAM है, 2400 MHz की frequency पर, and इसको आप upgrade कर सकते हो 32 GB तक, which is great, इसके साथ आपको इसमें 1 TB की HDD, and 256 GB की NVMe SSD मिलेगी, which is again an awesome alternative, अगर बात की जाए graphic card की, तो again इसमें आपको मिल रहा है 1650 का 4 GB का graphic card, जो कि इस price range में हर कोई offer करता है, और से यादा कोई offer नहीं करता, 15.6 inch का full HD का display है 144Hz का refresh rate, guys, ऐसा feature जो अभी तक किसी laptop में नहीं है, वो है 144Hz का refresh rate, gaming में refresh rate बहुत अच्छा मैटा करता है, अगर आपके बस अच्छा processor है तभी तो आप अच्छे refresh rate का फायदा उठा पाऊगे, तो अभी तक कि जो laptop थे ना उनका processor इतना strong नहीं था, अगर वो 144Hz देंगे भी तो आज के current games में वो अपना निकाल नहीं पाएंगे, बट इसमें ये निकाल रहा है और हैंस ये अच्छा display भी दे रहे हैं, उसके साथ साथ आपको इसमें मिलेगी Windows 10 Home lifetime की variety के साथ, laptop का weight 2.2 gauge है थोड़ा सा भारी है बट गेमिंग laptop को आप भारी समझ भी सकते हो, उसके साथ साथ आपको इसमें hyper cool technology मिलेगी, anti dust cooling है, dual fan design है, hyper fan है, and पता नहीं क्या के इनुने लिखा है बट इसका main fund ये है कि ये आपके laptop को गरम होने नहीं देगा अगर आप बहुत सादा game खेलते हो या फिर बहुत लंबी time तक game खेलते हो, साथ मैं आपको keyboard में महनत करिया है, इनुने WASD की design दिया, यानि कि जो आपकी WASD keys है, वो सारी की सारी आपकी अलग से highlight होंगी, आपका one zone RGB backlighting है, यानि कि आपकी जो सारी keyboards है, वो सारी की सारी RGB में आप backlight कर सकते हों, which is again a press point, बाकि 1.8 mm का key travel है, hyper strike technology है, बहुत सारी feature दिये इनुने keyboard में, शायद वो चाहते हैं कि आप laptop पर ही game खेलो, but मैं आपको remind करवाईता हूँ, जात तर जो लोग gaming laptop लेते हैं, वो साथ में gaming keyboard और mouse भी लेते हैं, बाकि अगर आपका SMU खरीदने का मन नहीं है, तो आपको इस के keyboard में भी नहीं मजाएगा, and सबसे epic चीज, ये एक military grade laptop है, याने की, इन्होंने बहुत अच्छे से इसकी testing करी है, rough and steady laptop है, wifi 5 मिल रहा है, आपको Bluetooth 5 मिल रहा है, HD camera मिल रहा है, which is again a rare point, साथ ही साथ, 2 by 2 watt के speakers मिल रहे हैं, जो की average हैसी price point पे मिलते हैं, and price है का 60,000 rupees, तो guys, in short, इस price range में मिलने वाला, one of the best laptop यही है, gaming के लिए, मैं आपको बोल रहा हूं, other than battery, इस laptop में कोई भी major flaw नहीं है, and, अगर आपको कोई doubt है, इस laptop में या फिर किसी भी laptop में, तो आप कुछ से इंचे कबने पूछ सकते हैं, तो end करते हैं ऐसी के साथ हमारी आज की वीडियो, अगर आपको ए वीडियो अच्छी लगी हो, तो हमारी वीडियो को like करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसी laptop related वीडियो जब बनाते रहते हैं, and हाँ, इस वीडियो को like करें भी न न जाए, तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए, बबाई,